नमस्कार दोस्तों घरेलुखवर चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों कैसे हैं आप लोग यह बताने के लिए कमेट में जै मातादी जरूर लिखें दोस्तों आज हम आप लोगों को हरितालिका तीज ब्रत की उध्यापन की विधी बताएंगे वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर अभी तक आपने मेरे इस घरेलुखवर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना जादा से जादा हो सके मेरे इस वीडियो को सेयर करेंगे हर इतालिका तीज साल में आने वाले सभी ब्रतों तेवहारों में से एक है तीज का यह ब्रत भादरपद सुखल पक्ष की तृतिया को मनाया जाता है सास्त्रों के अनुसार भादपद सुखल तृतिया को हस्त नच्चतर में भगवान सिव और माता पारवती का पूजन विसेश महत्पूर्ण होता है यह ब्रत कुमारी और सौभागवती महिलाओं द्वारा अखंड सौभाग के लिए रखा जाता है और यह ब्रत निराहार एवं निर्जला किया जाता है चुकि इस दिन भगवान सीव और माता परवती की पुझा अखंड सौभाग के लिए की जाती है लेकिन कई कारणों की वजह से महिलाओं का यह ब्रत बीच में छूट जाता है ऐसे में उन्हें हरितालिका तीज का उद्यापन अवस्य कर लेना चाहिए जिससे उन्हें हरितालिका तीज ब्रत का पोन फल प्राप्त हो सके तो चलिए जानते हैं उद्यापन की विधी क्या है तो हरितालिका तीज के ब्रत का उद्यापन हरितालिका तीज पर ही किया जाता है इस दिन निर्जल ब्रत रखा जाता है इसलिए आप इस दिन असनान करने के बाद साफ वस्त्र धारन करें इसके बाद सबसे पहले भगवान गनेश की विधिवत पूजा करे और इसके बाद भगवान सीव को पांच सफेद बस्त्र और माता पारवती को पांच लाल वस्त अर्पित करे वस्त अर्पित करने के बाद सीप परिवार को पांच बरतन और पांच प्रकार के फल अर्पित करें इसके बाद माता पारवती को सिंगार की वस्तुएं अर्पित करें और पती और पतनी गठवंदन करके दोनों लोग सीप परिवार की पूजा करें सीव परिवार पूजा में सबसे पहले गाय के कच्चे दूद से सीव परिवार का विसेख करे, इसके बाद उन्हें फूल चढ़ाए, धूप व दीप जलाकर विधिवत पूजा करे, इसके बाद हवन करे, और नव ग्रहों की आहूती दे और सीव परिवार को खीर का भोग ल अगले दिन ब्रत का पारन करे, तो दोस्तों ये थी हरिठाल का तीजब्रत की उद्यापन की विधि, आप या तो उद्यापन स्वयम कर सकते हैं, या किसी योग पंडित के द्वारा भी करवा सकते हैं अगर इस ब्रत को उद्यापन आप खुद करना चाहती हैं तो इसके लिए जैसे कि आवसेक सामगरी की आप सेक्टा होती है तो ब्रत उद्यापन के लिए पूजन सामगरी में और उन्हें भूजन कराएं इस तरह से आप हरिताल का ब्रत का उद्यापन कर सकती हैं तो दोस्तो आसा ही नहीं पूर्ण विश्वासे कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो को लाइक करे, सेयर करे और चैनल को सब्सक्राइब करे थैंक्स